बिहार में एक बार फिर से मुकेश सहनी के लेके बड़का ख़बर सामने निकल के आ रहलबा कि मुकेश सहनी करिया मुलाकात अमिशा से अब बिहार में एंदिये के गटबंधन में शामिल हो सकता है असकार हमेश संजीव रोगवा देखतानी बिहारी नियुज भोजपूरी आई ख़बर के बिस्तार से जानल जाओ भी आईपी प्रमुक मुकेश सहनी एक बार फिर से कयास लगा वल जारहलबा कि बहुत ही जल केंद्रिये मंत्री अमिशा से उनकर मुलाकात हो सकता है मुलाकात भोईला के बाद साइड यह सफष्ठ हो जाओ कि का एक बार फिर से मुकेश सहनी के केंद्रिये मंत्री मंडल में जगा मिली अकी ना मिली यह अमिशा से मिला के बाद ही पता चल पाई लेकिन बिहार में सियासी माहौल गर्म बाउकरा के देखते हुए बिहार में अगर देखल जाओ तो मुकेश शहनी चिराग पासवान उपेंदर कुसवाहा के साथ साथ में अगर पाटी एंडिये में अगर गटबंदन करता है तो साइद आवे यह समय में बिहार के और बोट के परतीसर बहुत जादा भाटपा के साथ जुड़ जाई और इसन कयास लगा वल जा रहा हलबा बता दी कि चिराग पासवान के पहले से ही घोशना हो चुकलबा कि एंडिये में बहुत ही जल्द मोदी कैबिनेट में उनका जगह मिल सकता ओकराबाद उपेंदर क उस्वाहाद जदी उसे बगावत करें के मूर में तयार वाड़ है ओकराबाद मुकेश साहनी के अगर बात कर लाओ तो मुकेश साहनी भी पहले ही एक्षा जाहिर कर चुकल वाड़ है कि अगर एंडिये सेशन को प्रस्ता मिलता तो ओ गटबंदन करें में थोड़ा सा भी देर ना करी हैं बता दी कि मुकेश साहनी के जनधार बिहार में देखो जाओ तो बहुत बढ़ियां बा और चिराक पासवान के साथ अईल्या के बाद भाजपा के काफी ज़्यादा फाइदा भी होखे वाला बा कहा है कि मुकेश साहनी आज के यूगा नेता बाड़ है अस